नमस्कार दोस्तों, मैं नूर और आज हम बात करने वाले हैं solar panel की cleaning के बारे में। ये ऐसा टॉपिक है जो सबसे ज़्यादा लोग जानना चाहते हैं। कई बार क्या होता है कि लोग solar systems लगा लेते हैं लेकिन उन्हें मेंटेन करना नहीं जानते और बाद में उनको बहुत दिक्कत लगने लगती है जब वो solar systems सही से काम नहीं करता। ऐसा लगने लगता है कि solar systems लगाने के चक्कर में पैसा बर्बाद हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप solar systems को अच्छे से मेंटेन करोगे तो आपका Solar power system सही से काम करेगा। Solar panel की cleaning maintenance का एक हिस्सा है और ये करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले जानते हैं कि इसकी cleaning क्यों करनी चाहिए। हवा के कारण डस्ट पैनल्स पे बैठ जाती है और ये रोज़ रोज़ जमा होके एक लेयर बना देती है solar panels पे। Solar panels के लेयर्स होते हैं। पहला लेयर होता है ग्लास, फिर उसके नीचे सोलर सेल्स। ग्लास के थ्रू सनलाइट सोलर सेल्स में जाती है, तो अगर एक डस्ट की लेयर बन गई तो सनलाइट सेल तक नहीं पहुंच पाएगी और इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट नहीं कर पाएगी या बहुत कम करेगी। इसीलिए आपको पैनल्स क्लीन करने ही चाहिए। अगर आप जानना चाहते हो कि कैसे cleaning करते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Solar panels की cleaning को कुछ स्टेप्स में समझते हैं। पहला स्टेप है आपको अपने solar system completely shut down करना चाहिए। पूरी तरह से पावर सिस्टम को बंद कर दीजिए ताकि आपको शॉक लगने का डर ना हो। दूसरा, आपको सेफ्टी इक्विपमेंट्स पहनने होंगे। अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए रबर से बने हुए ग्लव्स, जैकेट, शूज़, ग्लासेस और कैप पहनना है। रबर पहनने से शॉक नहीं लगेगा, ग्लासेस आपके आंख में कुछ भी डस्ट मटेरियल जाने से रोकेंगे और कैप आपको कंपलसरी पहनना है अगर आपके solar panels ऊंचे एरिया पे हैं। तीसरा है अच्छा पानी। आपको ध्यान रखना है कि सॉफ्ट वाटर ही यूज़ करना है पैनल्स पे, क्योंकि हार्ड वाटर पैनल्स पे यूज़ होगा तो वो सॉल्ट का रेसिड्यू छोड़ देता है, पैनल्स पे जल्दी ही कोरोजन हो जाएगा जिससे आपके पैनल्स ख़राब भी हो सकते हैं। तो आपको पानी को प्योरीफाई कर लेना है पैनल्स पे डालने से पहले और पानी से धोना नीडेड होगा क्योंकि सिर्फ ड्राई ब्रशिंग से सिर्फ धूल हटेगी यानी डस्ट हटेगी, लेकिन वो अच्छे से साफ़ नहीं होंगे जिससे इलेक्ट्रिसिटी कम जनरेट हो सकती है। फोर्थ स्टेप आता है सबसे मेन पार्ट, वो है इक्विपमेंट्स। आप किस टाइप का इक्विपमेंट यूज़ करेंगे ये आप पे डिपेंड करता है। जैसे कि मार्केट में बहुत टाइप के panel cleaning Brushes आते हैं। मैं आपको एक एक करके सब समझा देती हूँ ताकि आपको चूज़ करने में आसानी हो। पहला टाइप है automatic solar panel cleaning sprinkler. ये सबसे सस्ता cleaning इक्विपमेंट है। आपको बस ऑन कर देना है इस सिस्टम को और वो खुद पानी स्प्रिंकल करके पूरा पैनल साफ कर देगा। इसका इंस्टॉलेशन भी बहुत कम समय में हो जाता है और इसको इस तरीके से पैनल के एंड में सेट कर देना है। दो पैनल्स के लिए एक स्प्रिंकलर लगेगा। अगर आपके पास दस पैनल्स हैं तो पाँच स्प्रिंकलर लगेंगे।
दूसरा टाइप है hand held motorised wet cleaning machine. ये मशीन इस तरह दिखती है और इसके ब्रश के ब्रिजल्स बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, जिससे आपके पैनल सेफ रहेंगे और कोई स्क्रैचेस आने का डर नहीं होगा। इस मशीन को आपको होल्ड करके खुद से चलाना पड़ेगा। इस मशीन के ऊपर स्प्रिंकलर है जहाँ से पानी आता रहेगा और जैसे आप हाथ चलाओगे वैसे वैसे वो क्लीन करता रहेगा। तीसरा है hand held dual motorised wet cleaning machine. ये वाला सेम पिछले वाले की तरह है, लेकिन इसमें आपको दो Brushes मिलेंगे जिससे सफाई जल्दी हो जाएगी। फोर्थ है मोटराइज्ड ड्राई Cleaning ब्रश। ये ऐसा इक्विपमेंट है जिसे आपका solar panel को क्लीन होने के लिए पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सिर्फ ड्राई ब्रश से क्लीन करेगा। ये कुछ ऐसा दिखता है और ये भी मशीन हैंड हेल्ड है, यानी इसको आपको एक साइड से पकड़े रहना है और लेके जाना है जहाँ जहाँ cleaning की ज़रूरत है। तो ये रहे types of solar panel cleaning equipments. और भी हैं, लेकिन मैंने जो लिस्ट किए हैं वो आपको मार्केट में सबसे सस्ते पड़ेंगे और इनको चलाना आसान है। सफाई के बाद पांचवा स्टेप आता है solar panel automatic water drainer का। हर एक पैनल के एज में cleaning के बाद पानी और डस्ट जम जाता है और तो, तो आपका ऑटोमेटिक वाटर ड्रेनर पैनल के एजेस में लगाना होगा। ये उस पानी और डस्ट को ड्रेन कर देता है। इन पांच स्टेप को फॉलो करके आप अपने solar panels की आसानी से सफाई कर सकते हो। अब सवाल ये है कि solar panels को कितने बार क्लीन करना चाहिए, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये डिपेंड करता है आप कौन से एरिया में रह रहे हैं। अगर आपकी लोकेलिटी में बहुत ही ज़्यादा डस्ट होती है, जैसे कि हाईवे, थोड़ा आउटस्कर्ट्स में या इंडस्ट्री साइड, तो आपको हर पाँच दिन में एक बार क्लीन करना ही पड़ेगा पैनल्स को। और अगर मीडियम डस्ट एरिया है, जैसे काफ़ी शहरों में होता है, तो आप हर सात दिन में एक बार यानी वीक में एक बार पैनल्स को क्लीन करिए। अगर लो डस्ट एरिया है तो दस दिन में एक बार क्लीन करना पैनल्स को काफ़ी है। अब हमें पता चल गया है कि क्यों क्लीन करना है, कैसे करना है और कितने बार करना है। आगे बढ़ते हैं कब करना है, यानी कौन सा समय बेस्ट है solar panels को क्लीन करने के लिए। Solar panels क्लीन करने का बेस्ट टाइम है जब मौसम नॉर्मल हो, धूप नहीं रहनी चाहिए। तो यानी बेस्ट टाइम हुआ सुबह का वक्त, सूरज निकलने से पहले, तब मौसम नॉर्मल रहता है, धूप भी नहीं होती। सुबह के टाइम साफ करने के तीन रीजंस है। Solar panels को आपने कभी भी दिन में क्लीन नहीं करना है, क्योंकि दिन में ही solar panels चालू रहते हैं और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। अगर आप दिन में क्लीन करेंगे तो आपको पूरा सिस्टम शट डाउन करना पड़ेगा। अगर शट डाउन करोगे तो उस दिन की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं होगी और आपको शॉक लगने का भी डर है। दूसरा रीज़न है, रात भर solar panels बंद होंगे तो वो नॉर्मल टेम्परेचर में सुबह तक आ चुके होंगे, तो आपको गर्म लगने का चांस नहीं है। जबकि आप रात में करोगे तो सुबह से पैनल्स पे धूप पड़ने की वजह से वो पैनल्स गर्म होंगे, जिसे शॉक लग सकता है।
तीसरा रीज़न है कि रात भर हवा में नमी की वजह से पैनल्स पे जो धूल जमी होती है वो आसानी से साफ़ हो जाएगी साफ़ करने पर। रात में करेंगे तो दिन भर solar panel चालू रहने की वजह से उस पर लगी डस्ट सूख जाती है और रात में जब क्लीन करोगे तो वो डस्ट नहीं निकलेगी और मार्क्स छोड़ देगी ग्लास पे। इससे पैनल्स ख़राब भी हो सकते हैं। तो रात भर हवा में जो पानी की नमी होती है वो उस डस्ट को वेट कर देती है और निकालने के लिए आसान बना देती है। तो मैंने आपको इस वीडियो में solar panel cleaning की सारी इन्फॉर्मेशन बता दी है। बिना हर बार एक cleaning एक्सपर्ट को बुलाने के बदले आप खुद ही से आसानी से cleaning कर सकते हो। आपको इसमें से कोई भी मॉडल खरीदना है तो आप Solarclue से खरीद सकते हो। Solarclue के वेबसाइट पे जाइए और टॉप राइट से ऑल कैटेगरीज में सोलार कंपोनेंट्स को सेलेक्ट करें और सोलार टूल्स पर क्लिक करें। तब आपसे आपका लोकेशन पूछेगा तो आप अपना लोकेशन एंटर कर दीजिए तो आपके सामने सारे solar panel cleaning equipments आ जाएंगे।
इनमें से आप अपना रिक्वायरमेंट और बजट देख के परचेस कर सकते हो। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगा तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।